हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज कुछ ऐसे प्लांट्स लाई हूँ, कुछ ऐसे indoor plants जो कि Bina dhoop के भी बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते रहते हैं घर के अंदर। तो कौन-कौन से प्लांट्स हैं, चलिए सारे plants one by one share करती हूँ आप लोगों के साथ। अगर आप लोगों को मेरे प्लांट वीडियोस अच्छे लगते हैं तो please like share and subscribe ज़रूर करें मेरे channel gardening with Geet Kumar को। तो पहला जो प्लांट है फ्रेंड्स, जो कि Bina dhoop के, वैसे तो सारे प्लांट्स को sunlight की ज़रूरत होती है, कोई भी ऐसा प्लांट्स नहीं है जो कि फ्रेंड्स Bina dhoop के अच्छी तरह से ग्रो कर सकता है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो कि बहुत लंबे वक्त तक Bina dhoop के ग्रोथ अपनी करते रहते हैं। तो उन्हीं पौधों के बारे में आज आप लोगों को बताऊंगी। तो पहला जो प्लांट है वो है सिंगोनियम प्लांट, जिसे एरो हेड भी कहा जाता है। और ये बहुत ही अच्छे एयर प्यूरिफाइंग प्लांट्स होते हैं। हवा में घुले हुए सारे जितने भी पॉल्यूटेंट्स होते हैं, केमिकल्स, पॉइजनस गैसेस, सबको प्यूरिफाई करने में माहिर होते हैं। बहुत ही अच्छे प्लांट्स हैं। तो पहला जो प्लांट था फ्रेंड्स सिंगोनियम था। इसके अलावा जो दूसरा प्लांट है वो है फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है स्नेक प्लांट। इसे सेंसिवेरिया भी कहा जाता है और इसे मदर इन लॉज टंग के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो प्लांट है स्नेक प्लांट है। तो इसके तीन नाम होते हैं। ये बहुत सारी वैरायटीज़ में पाई जाती हैं। और ये जो प्लांट्स होते हैं ज़ीरो मेंटेनेंस प्लांट्स हैं। कहने का मतलब कि ऐसे प्लांट में से एक हैं जो कि बिल्कुल भी इनको देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। बस आप 10 से 15 दिन में एक बार अच्छी तरह से पानी डाल दें और साल में एक बार खाद डाल दें, बस ये अच्छी तरह से ग्रो होते रहते हैं। घर के किसी भी कॉर्नर में, चाहे वहाँ पे अच्छी लाइट आती हो या नहीं आती हो, वहाँ पे ये प्लांट बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते रहते हैं। तो बहुत easy to care, easy to maintain plants होते हैं ये। तो ये था स्नेक प्लांट, सेकंड प्लांट। तीसरा जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है लकी बैम्बू। ये भी Bina dhoop के बहुत दिनों तक घर के अंदर आप किसी भी कॉर्नर में लगा सकते हैं जहाँ पे ब्राइट लाइट आती हो। ये सारे प्लांट्स ऐसे हैं फ्रेंड्स जिसको ब्राइट लाइट मिलना बहुत ज़रूरी है, अ, सिर्फ, अ, स्नेक प्लांट को छोड़ के, क्योंकि स्नेक प्लांट ऐसे प्लांट में से है कि जो, अ, लो लाइट में भी, जहाँ बहुत कम रोशनी भी अगर आती हो, वहाँ पे भी बहुत अच्छे तरीके से ग्रो होते हैं। लेकिन बाकी जो प्लांट्स हैं उनको ब्राइट लाइट की ज़रूरत होती है। रोशनी इनको अच्छी मिलनी चाहिए, धूप अच्छी ना मिले लेकिन इनको रोशनी अच्छी मिलनी चाहिए, तभी ये लंबे वक्त तक अपने आप को अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा जो प्लांट है वो है फ्रेंड्स जीजी प्लांट। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लांट में से एक है और इसका जो पूरा नाम है वो है ज़ैमियोकल्कस ज़ैमियोफोलिया प्लांट। और ये भी नासा के लिस्ट में शामिल है क्योंकि ये बहुत ही अच्छे एयर प्यूरिफाइंग प्लांट्स भी होते हैं, हवा को शुद्ध करने वाले पौधे।
इसके अलावा जो प्लांट है वो है स्पाइडर प्लांट, जो कि बिना धूप के भी बहुत अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। बस इन पौधों में बहुत ज़्यादा पानी ना दें, लेकिन इनकी मिट्टी कोशिश करें कि हमेशा नमी बनी रहे, मॉइस्चर बना रहे इनके गमले में, मिट्टी में, तो ये प्लांट्स अच्छी तरह से ग्रो होते हैं। और इसके अलावा जो प्लांट है वो सिंगोनियम की एक और वैरायटी है फ्रेंड्स, वही मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। इसके अलावा चाइनीज़ एवरग्रीन, जिसे एग्लोनिमा प्लांट, ये जो प्लांट है फ्रेंड्स ये है एग्लोनिमा, इसे चाइनीज़ एवरग्रीन भी कहा जाता है। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं और ये जो वैरायटी है ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है। ये भी बहुत अच्छे एयर प्यूरिफाइंग प्लांट्स होते हैं, हवा को बहुत ही अच्छे तरीके से साफ़ करते हैं। इसके अलावा जो प्लांट है जो कि आप ब्राइट लाइट में रख सकते हैं, ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत नहीं होती है जिस पौधे को, वो है फ्रेंड्स monstera plant. ये देखिए बहुत ही खूबसूरत प्लांट्स होते हैं ये, और ब्राइट लाइट में रखें किसी भी खूबसूरत प्लांटर पॉट में लगाकर तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। मैंने इस तरह के पॉट में लगाया हुआ है, ये देखिए। और एक एरियल रूट प्लांट्स होते हैं मनी प्लांट की तरह, जगह जगह से इसकी जड़ें निकल आती हैं। तो जहाँ से जड़ें निकल आती हैं उसके थोड़े से नीचे से आप कटिंग कर लें और फिर उसे दूसरे गमले में लगा दें, तो आप एक से बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं। Monstera plant को Swiss cheese भी कहते हैं, broken heart plant के नाम से भी इसको जाना जाता है। रबर प्लांट भी बहुत ही अच्छे इंडोर प्लांट में से एक है, बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। और ये जो इसकी वैरायटी है फ्रेंड्स रबर प्लांट की, इसे रूबी मनी प्लांट कहते हैं। कुछ लोग इसे वेरीगेटेड रबर प्लांट के नाम से भी जानते हैं और इसे फाइकस एलास्टिका प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। ये भी बहुत ही अच्छे एयर प्यूरिफाइंग प्लांट्स होते हैं। वैसे तो सारे ही प्लांट्स हवा को साफ़ करने वाले होते हैं, लेकिन ये जो कुछ प्लांट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये बहुत अच्छे तरीके से हवा को साफ़ करने में माहिर भी होते हैं और ये ब्राइट लाइट में चल जाते हैं। इनको ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन एक बार मैं फिर से दोबारा से रिपीट कर रही हूँ फ्रेंड्स कि अगर आप इन पौधों को लेकर अपने घर में लगाते हैं तो बिल्कुल भी ऐसा ना करें कि उनको बिल्कुल भी धूप ना दिखाएं। कोशिश करें कि महीने में कम से कम एक से दो बार, कम से कम दो से तीन घंटे की सुबह की हल्की धूप ज़रूर दिखा दिया करें, क्योंकि बिना धूप के कोई भी प्लांट ग्रोथ तो करता है अपनी, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं कर सकता है। इसीलिए सारे प्लांट्स को ही धूप दिखाया करें तो ग्रोथ बहुत अच्छी होगी प्लांट्स की। तो यही था आज का हमारा प्लांट वीडियो। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। आया हो तो please like share and subscribe ज़रूर करें मेरे channel gardening with Geet Kumar को। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.